26 सितंबर 2023 को रात करीब 8 बजे अमेरिका के Philadelphia में युवाओं के एक समूह ने Apple Store और कुछ अन्य स्टोरों में तोड़फोड़ की और आईफोन, आईपैड आदि लूट लिए। उन्होंने उन्हें plastic bag में भरा और फिर भाग गए। आप सोचेंगे कि करीब 10 चोर होंगे, लेकिन नहीं, कथित तौर पर 100 से अधिक युवा दुकानों को लूट रहे थे। social media पर साझा की गई घटना के वीडियो में पुलिस अधिकारी लुटेरों को पकड़ने की कोशिश करते दिख रहे हैं। पुलिस ने लुटेरों के पास से गिरे हुए आईफोन और आईपैड का ढेर बरामद किया। ये बहुत बड़ी लूट थी। पुलिस ने कहा कि ऐसा प्रेरित होता है कि इसमें शामिल युवाओं ने छापेमारी का समन्वय किया था, क्योंकि एक ही समय में कई दुकानों को लूटा गया था और कारों का कारवां एक साथ घूम रहा था। अब तक 20 युवाओं को गिरफ्तार किया जा चुका है। लुटेरों में से एक महिला थी। लूटपाट में महिलाएं भी शामिल थी। आश्चर्यजनक। Dayjia Blackwell के रूप में पहचानी जाने वाली महिला ने लूट को Instagram पर लाइव स्ट्रीम किया था। बाद में उसे पुलिस ने पकड़ लिया। दुकानों में लूटपाट करने वाले युवकों ने Halloween मास्क पहन रखा था ताकि उनकी पहचान ना हो सके। पुलिस ने लुलुलेमन स्टोर में लूटपाट कर रहे और छिपे हुए कई युवाओं को पकड़ लिया। हालांकि कई लोग पुलिस अधिकारियों की पकड़ से भाग निकले। कितनी चौंकाने वाली घटना है। उसी दिन टारगेट डिपार्टमेंटल स्टोर ने घोषणा की थी कि वह न्यूयॉर्क में एक और सैन फ्रांसिस्को में तीन सहित नौ स्टोर बंद कर देंगे। इसका कारण ये नहीं है कि दुकानों को घाटा हो रहा था, इसका कारण चोरी और अपराध था, जिससे इसके कर्मचारियों और ग्राहकों की सुरक्षा को खतरा था। Philadelphia की घटना ने सिद्ध कर दिया है कि चोरी और अपराध बढ़ गए हैं। हालांकि पुलिस ने कुछ उत्पाद बरामद कर लिए, लेकिन इस घटना ने सभी को हैरान कर दिया।